फिलेमोन पहला अध्याए एक से पचीस तक पॉल उसकी ओर से जो मसी इशु का कैदी है और भाई तिमुतिय उसकी ओर से हमारे प्रिय सहकर में फिलेमोन और बहिन अफिया और हमारे साथी योधा अर्खिपुस और फिलेमोन के घर की कलिसिया के नाम हमारे पिता परमिश्वर और प्रभु इशु मसी की ओर से अनुगर और शांती तुमें मिलती रहे मैं सदा परमिश्वर का धन्यवात करता हूँ और अपनी प्रातनाओं में भी तुझे स्मरन करता हूँ क्योंकि मैं तेरे उस प्रेम और विश्वास की चर्चा सुनता हूँ जो सब पवित्र लोग और शांती मिली है इसलिए कि तेरे द्वारा पवित्र लोगों के मन हरे भरे हो गए हैं इसलिए यदिया पे मुझे मसी में बड़ा साहस है कि जो बात ठीक है उसकी आग्या तुझे दूँ तो भी मुझे बूढे पॉलूस को जो अब मसी इशु के लिए कैदी है ये और भ जान पड़ा की प्रेम से विंती करूँ मैं अपने बच्चे उने सिमुस के लिए जो मुझसे मेरी कैद में जन्मा है तुझसे विंती करता हूँ वो तो पहले तेरे कुछ काम का न था पर अब तेरे और मेरे दोनों के बड़े काम का है उसी को अर्था जो मेरे हृदे का ट कुछ भी करना न चाहा कि तेरी एक रुपा दबाव से नहीं परानन से हो क्योंकि क्या जाने वह तुझसे कुछ दिन तक के लिए इसी कारण अलग हुआ कि सदेव तेरे निकट रहे परनतो अपसे दास की तरह नहीं वरन दास से भी उत्तम अर्थात भाई के समान रहे जो म परकार ग्रहन कर जैसे मुझे यदि उसने तेरी कुछ हानी की है या उस पर तेरा कुछ आता है तो मेरे नाम पर लिख ले मैं पौलूस अपने हाथ से लिखता हूँ कि मैं आप भर दूँगा और इसके कहने की कुछ आवश्यक्ता नहीं कि मेरा कर्ज तो तुझ पर है वो या जानता हूँ कि जो कुछ मैं कहता हूँ तो उससे कहीं बढ़कर करेगा और यह भी कि मेरे लिए टहरने की जगत तयार रख मुझे आशा है कि तुम्हारी प्रातनाओं के द्वारा मैं तुम्हें दे दिया जाऊंगा इप्रास जो मसी इशु में मेरे साथ कैदी है और म इसतर तीसरा अध्या एक से पंद्रा तक इन बातों के बाद राजा शयर्ष ने अगागी हमदादा के पुत्र हामान को उच्छ पद दिया और उसको मैत्व देकर उसके लिए उसके साथ हाकिमों के सिंहासनों से उंचा सिंहासन टहराया राजा के सब कर्मचारी जो दंडवत किया करते थे क्यूंकि राजा ने उसके विशय ऐसी ही आग्या दी थी परन्तों मुर्देकई न तो जुखता था और न उसको दंडवत करता था तब राजा की कर्मचारी जो राजभवन के फाटक में रहा करते थे उन्होंने मुर्देकई से पूछा तू राजा कि ये बात चलेगी कि नहीं, हामान को बता दिया, उसने उनको बता दिया था कि मैं यहुदी हूँ, जब हामान ने देखा कि मुर्द कई नहीं जुकता और नो मुझको दर्णवत करता है, तब हामान बहुती क्रोधित हुआ, उसने केवल मुर्द कई पर हाथ उठाना अपनी मर्यादा से कम जाना क्योंकि उन्होंने हामान को ये बता दिया था कि मुर्द कई किस जाती का है, इसलिए हामान ने शयर्ष के सामराजी में रहने वाले सारे यहुदियों को भी मुर्द कई की जाती जानकर नश्ट कर डालने की युकती निकाली, राजाशयर्ष के बार्वे वर्ष के निसान नामक पहले महिने में, हामाने अदार नामक बार्वे महिने तक के एक-एक दिन और एक-एक महिने के लिए पूर अरथा चिथी अपने सामने डलवाईी, तब हामा ने राजा शेयर्ष से कहा तेरे राज्य के सब प्रांतों में रहने वाले देश देश के लोगों के मद्य में तीतर बीतर और छिटकी हुई एक जाती है जिसके नियम और सब लोगों के नियमों से भिन्न है और वे राजा के कानून पर नहीं चलते इसलिए उन्हें देना राजा को लाबधायक नहीं है यदि राजा को स्विकार हो तो उन्हें नश्ट करने के आग्या लिखी जाए और मैं राजा के भंडारियों के हाथ मिराज भंडार में पहुंचाने के लिए 10,000 किकार चांदी दूँगा तब राजा ने अपनी अंगुटी अपने हाथ स लाकि तो उनसे जैसा तेरा जी चाहे वैसा ही विहवार करे यो उसी पहले मैने के 13 दिन को राजा के लेखक बुलाए गए और हामान के आग्या के अनुसार राजा के सब अधिपतियों और सब प्रांथों के प्रदानों और देश-देश के लोगों के हाकिमों के लिए प्रतियां हरकारों के द्वारा भेजी गई कि एक ही दिन में अर्थात अदार नामक बारवे महिने के तेरवे दिन को क्या जवान, क्या बूढ़ा, क्या स्थ्री, क्या बालक सब यहुदी मार डाले जाए, नश्ट किये जाए और उनका सत्यनाश किया जाए और उनकी धन संप पती लूट ली जाए, उस आग्या के लेख की नकले सब प्रांथों में खुली हुई भेजी गई कि सब देशों के लोग उस दिन के लिए तयार हो जाए, यह आग्या शूशन गड़ में दी गई और हरकारे राजा के आग्या से तुरंत निकल गए, राजा और हामान तो द राख मदू पीने बैठ गए, परंतु शूशन नगर में घबराहट फैल गई, इस तर चौथा अध्या एक से सत्रा तक, तब मोर्देकई ने जान लिया कि क्या क्या किया गया है, तब मोर्देकई वस्तरफ वाड ताट पहिन राख डाल कर नगर के मद्य जाकर उंचे और दुख बरे शब्द से चलाने लगा और वो राजभवन के फाटक के सामने पहुंचा, परंतु टाट पहिने हुए राजभवन के फाटक के भीतर तो किसी के जाने के आग्यान थी, एक एक प्रांत में जहां जहां राजा की आग्या और नियम पहुंचा, वहां वहां यहु दी बड़ा विलाप करने और उपवास करने और रोने पीटने लगे वरन बहुतेरे टाट पहिने और राख डाले हुए पड़े रहे इस्तर रानी की सहिलियों और खोजों ने जाकर उसको बता दिया तब रानी शोक से भर गई और मुर्देके के पास स्वस्तर भेज करियों कहलाया कि टाट उतार कर इन्हें पहिन ले परन्तु उसने उन्हें न लिया तब इस्तर ने राजा की खोजों में से हताक को जिसे राजा ने उसके पास रहने को टहराया था बुलवा कर आग्या दी कि मुर्देके के पास जाकर मालूम कर ले कि क्या बात है और इसका क्या कारण है तब हताक नगर के उस चौक में जो राजभवन के फाटक के सामने था मुर्देके के पास निकल गया मुर्देके ने उसको सब कुछ बता दिया कि मेरे उपर क्या क्या बीता है और हामा ने यहु पूदियों का विनाश करने की जो आग्या शूशन में दी गई थी उसकी एक नकल भी उसने हताक के हाथ में इस्तर को दिखाने के लिए दी और उसे सब हाल बताने और यह आग्या देने को कहा कि भीतर राजा के पास जाकर अपने लोगों के लिए गिड़गडा कर विंति करे तब हताक ने इस्तर के पास जाकर मुर्देके की बाते कह सुनाई तब इस्तर ने हताक को मुर्देके से यह कहने के आग्या दी राजा के सब कर्मचारियों वरन राजा के प्रांथों के सब लोगों को भी मालुम है कि क्या पुरुश क्या स्थ्री कोई क्यों नहो जो आग् बिना पाए भीतरी आंगन में राजा के पास जाएगा उसके माल डालने ही किया गया है केवल जिसकी ओर राजा सोने का राजजंड बढ़ाए वही बचता है परन्तु मैं अब तीस दिन से राजा के पास नहीं बुलाई गई हूँ इसतर की ये बाते मुर्देकई को सुनाई गई तब मुर्देकई ने इसतर के पास ये कहला भेजा तू मन ही मन ये विचार न कर कि मैं ही राजभवन में रहने के कारण और सब यहुदियों में से बची रहूंगी क्योंकि जो तू इस समय चुपचाप रहे तो और किसी न किसी उपाय से यहुदियों का छुटकारा और उद्धार हो जाएगा परंतु तू अपने पिता के घराने समित नश्ट होगी क्या जाने तुझे ऐसे ही कठिन समय के लिए राजपद मिल गया हो तब इस्थर ने मुर्देके के पास ये कहला भेजा तू जाकर शूशन के सब यहुदियों को इखटा कर और तुम सब म कर मेरे निमित उपवास करो तीन दिन रात न तो कुछ खाओ और न कुछ पीओ मैं भी अपनी सहेलियों सहित उसी रीती उपवास करोंगी और ऐसी दशा में मैं नियम के विरुद राजा के पास भीतर जाओंगी और यदि नश्ट हो गई तो हो गई तब मुर्देके चला और इस्तर के आग्या के अनुसार ही उसने किया भजन सहिदा 27 अध्याई 1 से 14 तक यहवा परमिश्वर मेरी जोती और मेरा उद्धार है मैं किस से डरू यहवा मेरे जीवन का दृड गड तहरा है मैं किसका भय काऊं जब कुकुर्मियों ने जो मुझे सताते और मुझी से बैर रखते थे मुझे खार डालने के लिए मुझे पर चड़ाई की तब वे ही ठोकर खाकर गिर पड़े चाहे सेना भी मेरे विरुद चावनी डाले तो भी मैं नर डरूँगा चाहे मेरे विरुद लड़ाई ठन जाए उस दशा में भी मैं हियाव बांदे निश्चिंत र जगाई रहूं और उसके मंदीर में ध्यान किया करूं क्योंकि वो तो मुझे विपति के दिन में अपने मंड़प में छिपा रखेगा अपने तंबू के गुप्त स्थान में वो मुझे छिपा लेगा और चटान पर चड़ाएगा अब मेरा सिर मेरे चारों ओर के के खोजी हो इसलिए मेरा मन तुझसे कहता है है यहवा तेरे दर्शन का मैं खोजी रहूंगा अपना मुख मुझसे न छिपा अपने दास को कुरोध करके न हटा तु मेरा सहायक बना है है मेरे उद्धार करने वाले परमेश्वर मुझे त्याग न दे और मुझे छोड़ न मेरे माता पिता ने तो मुझे छोड़ दिया है परन्तो यहवा मुझे संभाल लेगा है यहवा अपने मार्ग में मेरी अगुआई कर और मेरे द्रोहियों के कारण मुझको चौरस रास्थे पर ले चल मुझको मेरे सताने वालों की इच्छा पर न छोड़ क्यूंकि जूट यहवा की बाट जो होता रहे ही आओ बांध और तेरा रदे द्रड रहे हाँ यहवा ही की बाट जो होता रहे